नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम और कुछ चीज़ें देखेंगे लिस्ट कलेक्शन में। सबसे पहले मैं एक नया लिस्ट बना लेता हूँ, val L S T is equal to list, और फिर इसमें हम लिखते हैं डॉट रेंज वन कॉमा इलेवन। कैसे भी बना दीजिए, और नंबर का ही लिस्ट लेना है आपको, टेक्स्ट का मत लीजिए। यहाँ पर हम कुछ काम कर रहे हैं नंबर पे स्पेसिफिक, तो इसको क्रिएट कर लेते हैं, ये लिस्ट बन गया। अब मान लीजिए हमें एक नया चीज़ जो देखना है, हमें करना है इस लिस्ट को फिल्टर। तो फिल्टर करने के लिए एल एस टी डॉट अगर हम फिल्टर करते हैं, फिल्टर एक मेथड होता है, लेकिन इसका सिंटैक्स थोड़ा सा अलग है, तो आपको ये थोड़ा सा एक एडवांस स्टेज है हमारा लिए, जो नई चीज़ें कुछ हम सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर हमें कंडीशंस लिखने हैं कि किस तरीके से फिल्टर करना है। तो आप ध्यान से देखिए मैं कैसे लिख रहा हूँ। कोई भी एक वेरिएबल लेना है आपको, ए बी सी डी कुछ भी, फिर उसके बाद में इक्वल टू ग्रेटर देन एक साथ लिखना है इसको। इसको हम रॉकेट सिंबल कहते हैं, या ज़्यादातर हम इसको एम्प्लाइज, इम्प्लाइज कहते हैं। फिर हम कहेंगे x equal to equal to two. अब इस पूरे कोड का मतलब क्या है, फिल्टर एक क्या है, कलेक्शन मेथड है, क्योंकि लिस्ट एक कलेक्शन है इसीलिए मेथड उसका जो है वो कलेक्शन मेथड हो जाता है। लेकिन यहाँ पर कुछ अलग तरीके से काम करता है। फिल्टर क्या करेगा, बैकग्राउंड में एक लूप चलाएगा। यहाँ पर सबसे पहले पहले आइटम को लेगा, वो पहले आएगा एक, उस आइटम को लेने के बाद यहाँ पर आ गया एक, फिर एक आने के बाद वो आगे बढ़ेगा। तो इम्प्लाइज का मतलब अच्छा ठीक है ये आ गया, लेकिन इस पे क्या करना है, तो जो करना है वो हम आगे बता रहे हैं। हम क्या कह रहे हैं, x equal to to, और Scala में कंपेयर करने के लिए दो बार हम इक्वल टू यूज करते हैं। तो जहां पर भी x equal to to है उसको वो फिल्टर कर देगा, लेकिन वो पूरे आइटम्स को चेक करेगा, तो जहां पर भी है वहां पर जाएगा। इस तरीके से हर एक आइटम को लूप करेगा वो, और फिर जो रिटर्न करेगा वो सिर्फ वही आइटम रिटर्न करेगा जहां पर कंडीशन उसकी ट्रू हो रही है। अब एक ही आइटम रिटर्न हुआ जिसका नंबर है टू। कुछ और एग्जाम्पल मैं देता हूं आपको। L S T dot filter, कोई भी वेरिएबल लीजिए, i implies i greater than two. इसका मतलब क्या हो गया, मैं लिस्ट को फिल्टर करना चाह रहा हूं लेकिन वही नंबर चाहिए मुझे जो दो से बड़े हैं। तो देखिए आपको एक नया लिस्ट मिल गया जो तीन से दस तक आ रहा है। इसी तरीके से आप कई और चीजें कर सकते हैं, less than, greater than, filter, इस तरीके से। अगर मान लीजिए आपको not equal to करना है तो आप इस तरीके से करेंगे फिल्टर, एक दूसरा वेरिएबल ले लो, अलग अलग वेरिएबल ले रहा हूँ ताकि आपको ये समझ में आसान हो जाए। तो not equal to हम इस तरीके से लिखते हैं, एक्सक्लेमेशन इक्वल टू कोई भी एक नंबर लिख दीजिए, तीन लिख दिया मान लो, तो तीन के अलावा जितने भी नंबर्स हैं वो सब फिल्टर करके आपको रिटर्न करेगा। और फिर क्या कर सकते हैं आप, इसको एक नए लिस्ट में स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि ये लिस्ट रिटर्न कर रहा है। नीचे देखिए लिस्ट ऑफ इंटीजर, तो val new list is equal to ये, और फिर उसको आगे आप यूज कर सकते हैं। बट इस सिंटैक्स पे थोड़ा सा आपको आदत होनी चाहिए। इसको हम क्या कर रहे हैं, कैसे लिख रहे हैं, देखिए पहला एक वेरिएबल ले लिया, इसमें क्या होगा, एक एक करके एक आइटम आ रहा है ऐसे समझ लीजिए, और फिर उसी आइटम पे क्या काम करना है ये आगे हम बता रहे हैं। याद रखिए आपको यहाँ जो वेरिएबल इस्तेमाल कर रहे हैं के, वही वेरिएबल यहाँ होना चाहिए। अगर आप आई कर रहे हैं तो आई, एक्स कर रहे हैं तो एक्स, उसी तरीके से। तो ये है फिल्टर मेथड।
कलेक्शन में। इसी तरीके से एक और एक अच्छा इंटरेस्टिंग एग्जांपल है जिससे आपको आइडिया आएगा। फिल्टर कर लेते हैं हम। मान लीजिए मुझे सिर्फ इवन नंबर्स इसमें से चाहिए। इवन नंबर्स मतलब क्या, जो कंप्लीटली दो से डिविजिबल है और रिमाइंडर जीरो रहता है। तो इस तरीके से उसका कोड लिखेंगे आप, x implies x modulo two, percentage को मॉड्यूलो कहते हैं हम। तो हम इसको डिवाइड कर रहे हैं और डिवाइड करने के बाद मैं कह रहा हूँ अगर इसका आंसर जीरो आ रहा है, इसका मतलब क्या हो गया कि ये इवन नंबर है। तो देखिए अभी फिल्टर होने के बाद सिर्फ इवन नंबर्स मिलेंगे। और इसी की तरह आपको अगर ऑड नंबर चाहिए तो क्या करेंगे, यहाँ पर वन लिख देंगे। तो नंबर को दो के बाद डिवाइड करने के बाद या तो रिमाइंडर वन आएगा या जीरो आएगा। तो इस तरीके से आपको ऑड नंबर्स मिल जाते हैं। तो फिल्टर के अंदर आप कुछ भी लॉजिक लिख सकते हैं, बस ये पैटर्न फॉलो कीजिए। पहले एक वेरिएबल, फिर इम्प्लाइज और फिर उसके ऊपर क्या काम करना है वो। इसी तरीके से आप टेक्स्ट वेरिएबल पे लिखिए, टेक्स्ट के ऊपर तो सिंपल होगा, डायरेक्ट इक्वल टू का फिल्टर वगैरह आप चला सकते हो। या फिर हम आगे चल के कुछ स्ट्रिंग के ऊपर या टेक्स्ट के ऊपर मेथड्स देखेंगे अलग से, वो आप लगा सकते हो यहाँ पर। अब आ जाते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट या बहुत ही अहम मेथड पर, जिसका नाम है मैप, और ये बहुत इस्तेमाल होता है। अब आपको समझ में आएगा। अभी हमारे पास ओरिजिनल लिस्ट है जिसमें एक से दस तक नंबर है। मान लीजिए हर नंबर को मुझे डबल करना है, तो कैसे करेंगे, देखिए कितना आसान है। मैप को भी फिल्टर की तरह ही लिखना है आपको, एक्स इम्प्लाइज, अब डबल के लिए बस लॉजिक अलग है, एक्स इंटू टू, और इसको मैं स्टोर कर देता हूँ D B L list is equal to ये। तो ये क्या करेगा, मैप भी फिल्टर की तरह ही थोड़ा सेम है, क्या हर आइटम में वो लूप करेगा, हर आइटम को लेगा और हर आइटम को डबल कर दिया उसने। देखो आप बहुत सारे काम कर सकते हो उस पर। जैसे मान लीजिए हर आइटम में मुझे दस ऐड करना है, तो कितना आसान है देखो मैप कलेक्शन, मैप मेथड के साथ। बस लिया, एक्स को अंदर लेगा वो, फिर एक्स को लेने के बाद एक्स के ऊपर क्या काम करना है वो हम इम्प्लाइज के आगे लिख रहे हैं। इसलिए इस तरीके से क्या हो गया, हर आइटम दस से बढ़ गया। फिर और चीज़ें जो आप कर सकते हो, जैसे मान लो मैं एक स्ट्रिंग का लिस्ट बनाता हूँ, S T R list is equal to list, इसमें हम आइटम्स लिख देते हैं India comma UK comma US, इसको स्टोर कर दिया, वैल रन किया। एक मिनट, यहाँ पर हमारा डबल कोट रह गया इस तरीके से। अब मान लीजिए जानबूझ के मैंने इसको लोअर केस में लिखा है और मुझे अपर केस में इसको कन्वर्ट करना है, तो अपर केस में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास टू अपर टू लोअर ये मेथड्स है, लेकिन मैं हर एक आइटम को करना चाह रहा हूँ, तो कितना आसान है देखिए। मैप कीजिए आप डॉट मैप, मैप क्या करेगा, हर एक आइटम को पुल करके आपको देगा, फिर वो यहाँ आ गया, फिर उसके ऊपर क्या काम करना है, मैं बोल रहा हूँ implies x dot to type कीजिए और यहाँ पर अपर केस मेथड है, तो ये क्या कर देगा, सब कन्वर्ट कर देगा अपर केस में, और फिर आप इसको एक नए लिस्ट में स्टोर कीजिए। इस तरीके से क्या है, आप अलग अलग ऑपरेशंस कर सकते हो। बस ध्यान क्या रखना है आपको, बैकग्राउंड में मैप और फिल्टर दोनों क्या है, लूप चलाते हैं। मैप थोड़ा अलग है, फिल्टर तो नाम से ही आपको समझ में आ रहा है, कंडीशन जो भी है मैच जहां होगी वहां पर ट्रू होगी, उस आइटम को पुल करके रिटर्न करेगा। पर मैप थोड़ा अलग है, मैप क्या करेगा, इनिशियली लूप तो करेगा ही वो, हर एक आइटम को पुल करेगा, लेकिन हर एक आइटम पे क्या काम करना है ये हम खुद डिसाइड कर सकते हैं। तो फिल्टर का जो स्कोप हो गया सिर्फ फिल्टर तक ही सीमित है, लेकिन मैप में ऐसा नहीं है, मैप में हम कुछ भी कर सकते हैं, इसीलिए मैप बहुत ही यूज होता है, और ये मैं आपको बताऊंगा अभी आगे चल के। अब अगला जो मेथड है वो है पार्टीशन। मान लीजिए हमारे पास लिस्ट है जो एक से दस तक नंबर है, मुझे एक ऐसा कुछ कोड लिखना है कि इवन नंबर्स को अलग करे वो और ऑड नंबर्स को अलग करे। एक तो काम आप फिल्टर से कर सकते हो, वो हमने देखा है, लेकिन एक और एक तरीका है ये करने का। किस तरीके से देखिए, हम लिख सकते हैं L S T dot partition method है ये कुछ थोड़ा सा स्लाइड की तरह ही है, लेकिन स्लाइड क्या करता है, नंबर्स को बढ़ा देता है कंटिन्यूस जो लिस्ट बनते हैं। मुझे बढ़ाना नहीं, बस मुझे सेपरेट करना है। तो पार्टीशन में आप ऐसे लिख सकते हो, देखो x implies x modulo two equal to equal to zero. अब ये लॉजिक का मतलब क्या है, हमें मालूम है ये सिर्फ इवन नंबर्स ला के देगा। तो लिस्ट डॉट पार्टीशन क्या करता है, आपको दो लिस्ट बना के देगा, एक लिस्ट में रहेगा इवन नंबर और दूसरे में ऑड रहेगा। मतलब ये इन शॉर्ट क्या कर देता है, जो कंडीशन मीट हो रही है उसको एक अलग लिस्ट पे रखता है, और फिर जो कंडीशन मीट नहीं हो रही उनको अलग कर देता है। इस तरीके से पार्टीशन है। बट हमारे लिए सबसे अहम था मैप और फिल्टर, जो अक्सर ज़्यादा इस्तेमाल होता है, उनमें से भी मैप ज़्यादा इस्तेमाल होगा, तो ध्यान रखिए इसको। इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।